तो हम मकर लगन वाले जातकों के लिए बात कर रहे थे बृहस्पति की महादशा के बारे में। मकर लगन का अगर आपका चार्ट हो और बृहस्पति अगर आपके बारहवें भाव में स्थित हो, ऐसे में अगर आपको बृहस्पति की महादशा आती है तो बृहस्पति की महादशा में आपको क्या कुछ रिजल्ट मिल सकते हैं। इससे पहले हम ग्यारहवें भाव तक पूरी चर्चा कर चुके हैं, तो ये हमारी अंतिम वीडियो ही रहेगी अब मकर लगन वालों के लिए। यहाँ देखिए बृहस्पति का खुद का घर है और उनका मूल त्रिकोण राशि भी है, तो यहाँ बृहस्पति काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेंगे। अब जिन स्त्रियों के चार्ट में यहाँ बृहस्पति बैठे हैं उनके लिए भी ये फेवरेबल होंगे जरूर, मैरिड लाइफ के लिए भी। लेकिन क्योंकि ऐसा जो बृहस्पति है वो अपने जो मूल त्रिकोण राशि उसमें तो है ही, और वो जो साइन है धनु राशि है, धनु राशि होने की वजह से यहाँ पर बहुत ही ऑप्टिमम लेवल का आध्यात्मिक ज्ञान या आप में किसी भी प्रकार की ऐसी प्रतिभा होने के चांसेज हैं। तो ऐसा बृहस्पति आपको ज़्यादा से ज़्यादा आध्यात्मिक प्रवृत्ति देगा, आपको बहुत ज़्यादा भौतिक सुखों की तरफ लेकर नहीं जाएगा। इस वजह से यहाँ बृहस्पति अक्सर आपके खर्चों को बढ़ाते रहेंगे बार-बार, या तो आप दान दक्षिणा में पैसा खर्च कर देंगे या फिर किसी भी तरीके से आप किसी शुभ कार्य में पैसा खर्च करेंगे। तो आपको बहुत ज़्यादा भौतिक जीवन की तरफ ऐसा बृहस्पति रुझान नहीं देता, और ये बृहस्पति आपको बहुत ही ज़्यादा ईमानदार भी बनाता है और आप हमेशा दूसरों को धन के माध्यम से या अपने ज्ञान के माध्यम से सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। बृहस्पति आपके चार्ट में तीसरे भाव के भी स्वामी हैं, इसलिए आप किसी भी प्रकार का आध्यात्मिक रूप से जो क्रिएटिव वर्क अगर करने जा रहे हैं तो ये बृहस्पति आपका बहुत ज़्यादा यहाँ साथ देंगे। इसके साथ साथ यहाँ बृहस्पति आपके इंट्यूशन पावर को बढ़ाने का काम करेंगे और आपको एक बहुत ही ऐसी जो शक्ति है, अंतर्मन की जो शक्ति है, वो गाइड करती रहेगी इस दशा के दौरान। इसके अलावा ऐसा बृहस्पति आपके खर्चों को बढ़ाने के साथ साथ आपको विदेश में ज़्यादा सफलता दे सकता है या विदेश के थ्रू आपको ज़्यादा इनकम दे सकता है। इसके अलावा ऐसा बिजनेस भी आपको बृहस्पति दे सकते हैं जिसमें आपका जो, जो अभी आप कुछ सप्लाई कर रहे हैं माल वगैरह, वो विदेश जा रहा है यानी एक्सपोर्ट हो रहा है, तो ऐसा आप कोई ना कोई बिजनेस करने के बारे में ज़रूर सोच सकते हैं इस दशा में। अब ये जो महादशा है वो 16 वर्ष की महादशा होगी और इसमें आपकी एज का भी बहुत बड़ा रोल रहेगा कि आपको ये महादशा कौन सी एज में स्टार्ट हो रही है, क्योंकि ये जो बृहस्पति के 16 वर्ष हैं वो आपकी पूरी की पूरी जो लाइफ है उसको चेंज करने की क्षमता रखते हैं। बृहस्पति की महादशा से पहले आप Rahu की महादशा के अंडर में होते हैं और Rahu की महादशा भी लगभग बृहस्पति से तो ज़्यादा ही लंबी होती है, लेकिन Rahu की महादशा और जो बृहस्पति की महादशा है उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। Rahu की महादशा में आप अपने एक्सपेक्टेशन के हिसाब से या अपने इल्यूजन के हिसाब से संचालित होते हैं। कहीं ना कहीं आपका जो मन है बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड होता है किसी भी काम को करने के लिए और आप बहुत ही बड़ी-बड़ी कपोल कल्पनाएं भी करते हैं Rahu दशा में। अगर मान लो आपका Rahu बहुत ही अच्छी स्थिति में है चार्ट में, तो निश्चित रूप से आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा प्रगति भी करते हैं Rahu दशा में। लेकिन बृहस्पति की महादशा बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट महादशा है Rahu की तुलना में। तो इस दशा में आपने जो Rahu दशा में अपने लिए एक्सपेक्टेशंस रखी हैं लाइफ में ग्रोथ वगैरह के लिए या आध्यात्मिक पर्पज़ के लिए, वो यहाँ पर काम नहीं करेंगी और उस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस आपको बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। इसके साथ साथ आप अपने रिश्तों में भी यही सब देखेंगे।
आप किसी भी रिश्ते में बहुत ज़्यादा अपेक्षा रखेंगे उतना ही आपको नुकसान भी होगा। ऐसा बृहस्पति आपको दूसरों के प्रति बहुत ज़्यादा आदर भाव देता है, आपके व्यवहार में बहुत ज़्यादा शालीनता लेकर आता है और आपको लाइफ में कब क्या करना है, कौन सा डिसीजन आपको कब लेना है, फाइनेंशियली अपने आप को कैसे मैनेज करना है, फैमिली को कैसे मैनेज करना है, इन सब के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ आप अपने ज्ञान और अपनी क्षमताओं की वजह से दूसरे लोगों को भी पर्याप्त रूप से लाभान्वित करते रहेंगे। ऐसा बृहस्पति आपको मोक्ष की तरफ लेकर जाएगा अगर ये दशा आपको लेट एज में आती है तो। तो बृहस्पति आपको बहुत सारे अच्छे रिजल्ट देंगे। यहाँ पर कुछ रिजल्ट हो सकता है कि खराब भी हों। तो यहाँ अब क्योंकि अपने मूल त्रिकोण राशि में अब यहाँ बृहस्पति वक्री नहीं होने चाहिए। अगर बृहस्पति यहाँ वक्री हो जाते हैं तो बृहस्पति का आपको नकारात्मक परिणाम भी कभी-कभी देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ सबसे बड़ा रोल रहेगा फिर किसी भी दूसरे प्लेनेट का अगर संबंध बृहस्पति से है, अगर देखिए युति के द्वारा अगर वो संबंध बन रहा है तो युति का प्रभाव सर्वाधिक पड़ेगा और सिर्फ दृष्टि संबंध बन रहा है यानी दृष्टि पड़ रही है अगर बृहस्पति पर तो उसका प्रभाव कम रहेगा। तो दूसरे प्लेनेट भी बृहस्पति को पर्याप्त रूप से प्रभावित करेंगे। लेकिन आप ये जरूर समझिए यहाँ पर कि बृहस्पति अपने मूल त्रिकोण राशि में है तो बृहस्पति काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होंगे। जरूरी नहीं है कि कोई भी दूसरा प्लेनेट अगर बृहस्पति पर दृष्टि डाल रहा है तो बृहस्पति उस प्लेनेट से प्रभावित होने के लिए बाध्य हैं। जैसे अगर मान लो यहाँ मंगल का दृष्टि है, सूर्य का दृष्टि है, तो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल स्थिति रहेगी। तो यहाँ पे आपको यही सब चेक करना पड़ेगा अपने चार्ट के हिसाब से। इसके साथ साथ क्योंकि डिस्पोजिटर तो बृहस्पति खुद ही है यहाँ पे, तो बृहस्पति को ही आपको ज़्यादा देखना है। बृहस्पति अब क्योंकि बारहवें भाव के स्वामी हैं तो आपको हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आगे की फ्यूचर की जो लाइफ है उसको प्लान करना इजी हो, या आपकी डेली लाइफ बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। आप जितना अधिक अपने ज्ञान और अपने जो क्षमताएं हैं उनको काम में लेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा ये महादशा आपके लिए। लेकिन देखिए बृहस्पति की महादशा जो है एक बहुत ही कभी-कभी स्लो महादशा के रूप में देखी जा सकती है, क्योंकि आप जैसे ही Rahu महादशा से निकलकर बृहस्पति की महादशा में प्रवेश करते हैं, आपकी लाइफ में वो सब बड़े-बड़े जो चेंजेस या जो बड़े-बड़े ख्वाब जो आपने देखे Rahu दशा में, या Rahu दशा में आप एक स्पीड से चल रहे थे, वो स्पीड कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्लो पड़ जाती है और वो सारे के सारे आपके ख्वाब पूरे नहीं हो पाते। तो यहाँ पर एक बार आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी लाइफ एकदम रुक सी गई है और उसके बाद फिर से आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ बृहस्पति की महादशा मुख्य रूप से आपके ज्ञान और आपकी क्षमताओं से संचालित होगी। यहाँ पर किसी भी प्रकार की एक्सपेक्टेशंस या किसी भी प्रकार का इल्यूजन या कोई भी भ्रांति नहीं चलेगी। यहाँ पर आपको जितना अधिक नॉलेज होगा, जितना अधिक ज्ञान होगा, आप में जितनी अधिक मैच्योरिटी होगी, उतना ही अच्छा काम कर पाएंगे आप इस दशा में। तो यहाँ पे मुख्य रूप से आप खुद पर ज़्यादा फोकस करिएगा और अपनी खुद की जिम्मेदारियों पर भी फोकस करिएगा। ऐसा बृहस्पति तीसरे भाव का स्वामी होने की वजह से आपको ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा देगा। आपको देश विदेश के जो भी धार्मिक स्थल हैं या जो अन्य स्थल हैं जो वास्तव में भ्रमण योग्य हैं, उनका भ्रमण करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेरित करेगा और आपको दूसरे देशों की कल्चर, वहाँ के रीति रिवाज, वहाँ की धार्मिक जो प्रथाएँ हैं या जो धार्मिक मान्यताएँ हैं, उनके बारे में बहुत ज़्यादा ज्ञान यहाँ बृहस्पति दे सकते हैं।
इसके साथ साथ अगर किसी स्त्री के चार्ट में यहाँ बृहस्पति स्थित हैं तो उनका हो सकता है कि मैरिज होने के पश्चात उनके हस्बैंड का कोई ना कोई कनेक्शन विदेश से बनेगा या वो पूर्ण रूप से मैरिज होने के पश्चात विदेश में भी सेटल हो सकते हैं। बृहस्पति यहाँ है तो बृहस्पति आप में गजब का सिक्स सेंस डेवलप करेंगे। अब अगर बृहस्पति के साथ यहाँ Ketu का संबंध बन जाता है या चंद्रमा का संबंध बन जाता है तो भी आपका सिक्स सेंस गजब का होगा। तो यहाँ बृहस्पति के साथ कोई भी अगर अन्य प्लेनेट बैठा है तो उसका प्रभाव हमेशा ही आपको देखना चाहिए। जैसे मान लो यहाँ अगर सूर्य बैठे हों, यहाँ मंगल बैठे हों, तो बृहस्पति के रिजल्ट और भी ज़्यादा प्रभावी होंगे आप लोगों के लिए और थोड़े फास्ट भी होंगे। अब जो भी प्लेनेट बृहस्पति के साथ बैठा है वो किस प्रकार का प्लेनेट है, वो कितना ज़्यादा क्लोज है बृहस्पति के, तो कहीं ना कहीं वो प्लेनेट भी साथ में ही एक्टिवेट होगा बृहस्पति की महादशा में। तो आपका वो प्लेनेट जिन जिन भावों का प्रतिनिधित्व करता है उस भाव पर भी आपको ध्यान देना और उस मेन जो प्लेनेट है आपका उसके जो क्षमताएं हैं या उसके जो कारकत्व हैं उन पर भी आपको ध्यान देना। जैसे अगर यहाँ पर चंद्रमा है तो चंद्रमा होने की वजह से आपको कुछ ना कुछ लिखना, मेडिटेशन वगैरह करना, साधना वगैरह करना, सिद्धि वगैरह करना, ये सब आसान हो जाएगा। पूजा पाठ वगैरह करने में, इन सब कार्यों में आपकी रुचि बढ़ती जाएगी समय के साथ साथ। इसके साथ साथ यहाँ बृहस्पति क्योंकि तीसरे भाव के स्वामी हैं तो आप आप ज़्यादातर ट्रेवलिंग में जितना एफर्ट लगाएंगे, ज्ञान प्राप्ति में जितना एफर्ट लगाएंगे, उतना आपके लिए फेवर करेगा बृहस्पति। इसके अलावा जो भी लोग बृहस्पति की महादशा में अगर विदेश सेटल होते हैं अपनी हायर एजुकेशन के लिए, अपने कैरियर के लिए या अपने किसी भी अन्य पर्पज़ के लिए, तो आपको विदेश में ज़्यादा नेम फेम या प्रसिद्धि दिला सकते हैं। और हम ये भी बोलते हैं कि बृहस्पति जिस भाव में बैठे हुए हों, अगर आपको महादशा आ जाती है बृहस्पति की, तो उस भाव से रिलेटेड आप काम करिएगा जरूर ही। तो इस भाव से रिलेटेड अगर आप कोई भी काम करेंगे जो कि वो ऐसा काम जो आपको भी फेवर करे वास्तव में, या वो आपके लिए भी फेवरेबल हो या अच्छा हो, ये नहीं कि आप अपना नुकसान ही कर लेंगे तो आपका लक साथ देगा। तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलरली जैसे कोई भी व्यक्ति विदेश सेटल होने के लिए देख सकता है, अपनी हायर एजुकेशन के लिए देख सकता है, अपना कोई भी ऐसा काम जो बारहवें भाव से जुड़ा हुआ हो। इसके अलावा जो भी लोग बहुत ही हायर लेवल के वक्ता होते हैं, बहुत अच्छे जो वक्ता होते हैं, पब्लिक स्पीकिंग जो करते हैं, या जो लोग बहुत ही अच्छे आध्यात्मिक नेता या आध्यात्मिक क्षेत्र में ज़्यादा सक्रिय होते हैं, उन लोगों के लिए भी ये दशा काफ़ी फेवरेबल रहेगी। अब यहाँ तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से अब आप जितना ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे बारहवें भाव से जुड़े हुए कार्यों में, उतना ही ज़्यादा आपका यहाँ पे बृहस्पति साथ देंगे। बृहस्पति की दृष्टियों के बारे में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे आपकी लाइफ में जो एज है, आपकी एज के हिसाब से किस प्रकार का रोल यहाँ बृहस्पति का रह सकता है। तो बृहस्पति की सबसे पहले तो जो दृष्टि पड़ेगी वो आपके फोर्थ हाउस पे ही पड़ेगी, जहाँ मंगल का घर है, और अपने मित्र के घर पर जब बृहस्पति दृष्टि डालेंगे तो आपके ये पारिवारिक सुख के लिए अच्छी स्थिति कही जा सकती है। पर परिवार के सदस्यों की आपको बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, जैसे कि अपने माता पिता की, या आपको अगर घर वगैरह बना रहे हो तो कोई बड़ा खर्चा करना पड़ेगा, या एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपको आपके फैमिली या उनके किसी काम की लेनी पड़ सकती है।
तो यहाँ बृहस्पति ये भी सुनिश्चित करते हैं कि आप अपने घर में, परिवार में कुछ ना कुछ ऐसे आध्यात्मिक क्रियाएं या कोई ना कोई ऐसा पाठ या कोई भी हवन वगैरह ऐसा करते रहेंगे लगातार। ऐसा बृहस्पति ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं आप अपने घर परिवार की ज़्यादा केयर करेंगे और पैसा भी खुद के लिए ना खर्च करके घर परिवार के सदस्यों के लिए या अपनी फैमिली के लिए खर्चा करेंगे। बृहस्पति की यहाँ दृष्टि पड़ना आपके लिए कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए, अपने आप को बहुत ज़्यादा मेडिटेट करने के लिए अच्छी स्थिति है। इसके बाद इनकी दृष्टि रहेगी यहाँ से आपके सिक्स्थ हाउस पे। सिक्स्थ हाउस पे जो दृष्टि पड़ेगी वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवर करेगी, क्योंकि ये आपका वर्क प्लेस है। अगर आपने कोई भी ऐसी चुनौती देखी है लाइफ में जहाँ पर आप फाइनेंशियली कुछ बहुत समस्याओं से जूझ रहे हैं या किसी अन्य प्रकार की आपको दिक्कत आ रही है जीवन में, तो यहाँ पे आप मेनली फोकस करके चल सकते हैं। बृहस्पति का आप जितना ज़्यादा ज्ञान यूज़ करेंगे, जितनी अधिक अपनी क्षमताओं का यूज़ करेंगे, उतना ही जल्दी आप अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर कर लेंगे। बृहस्पति की यहाँ दृष्टि का होना आप अपने कलीग्स के लिए, अपने बॉस के लिए या जो भी लोग आपके होंगे साथ में, आप जहाँ भी काम कर रहे हैं उन लोगों के लिए आप कोई बेहतरीन एडवाइस दे सकते हैं या आप उन लोगों के लिए लकी रहेंगे। तो हमेशा कभी-कभी ऐसा होगा जब आपके जो कलीग्स हैं, आपके जो बॉस हैं, शायद किसी ना किसी बात को लेकर आपसे कोई ना कोई एडवाइस मांगेंगे या आपका कोई ना कोई सजेशन वो लोग लेंगे। तो यहाँ पे बृहस्पति मेनली आपको प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं आपके जीवन में आ सकती हैं, जैसे कि आपने कोई लोन वगैरह ले लिया तो आप लोन का रीपेमेंट इजीली कर सकेंगे। यहाँ बृहस्पति की दृष्टि है तो स्वास्थ्य को लेकर भी आप काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रह सकेंगे। ये दृष्टि की वजह से कभी-कभी आपको अपनी डेली लाइफ को मेंटेन करना आसान नहीं होगा। यहाँ पर आप जितना ज़्यादा उग्रता दिखाएंगे उतना बेहतर है, क्योंकि बृहस्पति आपके व्यवहार में बहुत ज़्यादा शालीनता और बहुत ही ज़्यादा कहीं ना कहीं एक सीधापन लाते हैं। इस वजह से हर कोई आपका फ़ायदा उठाता है। तो यहाँ पर आपको ऐसी स्थिति क्रिएट नहीं होने देनी जिससे आपका लोग फ़ायदा उठाएं। बृहस्पति की ये दृष्टि यहाँ पर जो पड़ रही है सिक्स्थ हाउस पे, यहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा वाइजली डिसीजन लेने के लिए बृहस्पति प्रेरित करेंगे। उसके बाद इनकी दृष्टि पड़ रही है आपके आठवें भाव पे। आठवें भाव पे जो दृष्टि पड़ रही है कहीं ना कहीं ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा जैसे जो भी तंत्र मंत्र है, आध्यात्मिक क्रियाएं हैं या जो भी अकल्ट से रिलेटेड नॉलेज है, कोई भी रिसर्च जैसा वर्क है, कोई भी साइंटिफिक वर्क है, ऐसे कामों में ज़्यादा सपोर्ट करें। और यहाँ पर भी जो बृहस्पति हैं वो अपने मित्र सूर्य के घर पे दृष्टि डाल रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ नया एक्सप्लोर करना, कुछ ना कुछ सीखना, नया समझना, ये आपके लिए काफ़ी आसान होता चला जाएगा। और यहाँ ये हाउस जो है वो सडन गेन का भी है, तो कुछ हद तक आपको इस हाउस से धन के रूप में या इनकम के रूप में, प्रॉपर्टी वगैरह के रूप में सडन गेन भी हो सकते हैं। बट ये हाउस आपके जीवन साथी की फैमिली का है, इसलिए फैमिली के साथ आपके रिलेशंस यहाँ बैठे हुए प्लेनेट पे भी डिपेंड करेंगे।
अब हम आ जाते हैं एज के हिसाब से रिजल्ट्स पर। देखिए, आपकी एज मान लीजिए 16 वर्ष तक की है और ऐसे में अगर आपको यह दशा आती है तो ये छोटी आयु से ही आपको बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक प्रवृत्ति और आपका आध्यात्मिक विकास करेगा ऐसा बृहस्पति। इसके साथ साथ छोटी आयु से ही आपको गजब का सिक्स सेंस देगा। तो आपने काफ़ी ऐसे छोटे बच्चों को देखा होगा या छोटी एज के लोगों को देखा होगा जो कि बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक या फिर एक साधु संत की तरह लगते हैं हमें देखने में, और उन लोगों का ऐसा ही स्थिति होता है हमेशा कि उनकी बृहस्पति जैसी कोई दशा चल रही होती है। इसके साथ साथ आप यहाँ पर ये देख सकेंगे कि बृहस्पति जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको चीज़ों को सीखने, चीज़ों को एक्सपीरियंस करने के लिए प्रेरित करेंगे। तो ये पढ़ने लिखने के लिए अच्छा समय है, अपने आप को बहुत ज़्यादा मैच्योर बनाने के लिए भी बहुत अच्छा समय है, क्योंकि इसके बाद आपकी शनि की महादशा आएगी बृहस्पति के बाद, जो आपकी काफ़ी ज़्यादा परीक्षा ले सकती है आने वाले समय में। तो अब आपको आने वाली दशा के लिए भी इसी दशा से प्रिपेयर होना चाहिए। बृहस्पति की महादशा मान लीजिए किसी को अगर 25 की एज से लेके 35 की एज तक अगर कभी भी आती है तो ये समय आपके कैरियर निर्माण का होगा। इसलिए यहाँ कैरियर निर्माण में भी बृहस्पति का बहुत बड़ा रोल रहेगा। ऐसा बृहस्पति आपको कैरियर निर्माण के लिए विदेश भेज सकता है, विदेश में सेटल कर सकता है, या आप अपनी स्टडी वगैरह के लिए भी विदेश जा सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा आपको रिस्क लेना पड़ सकता है कैरियर में ज़्यादा आगे बढ़ने के लिए। तो यहाँ कैरियर के लिए भी बेस्ट रहेगा। कैरियर से रिलेटेड आपको कोई भी डिसीजन लेना है, कोई भी आपको कंपटीशन वगैरह फाइट करना है, एग्जाम वगैरह देना है, तो कैरियर के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण रोल हम मान सकते हैं यहाँ बृहस्पति का। उसके बाद बृहस्पति की महादशा जैसे मान लो किसी जातक को 45 की एज में, 50 की एज में या 55 की एज में अगर आती है तो ये पूर्ण रूप से ऐसा बृहस्पति आपको आध्यात्मिक बनाएगा। थोड़ा स्वास्थ्य को लेकर कभी-कभी दिक्कतें भी हो सकती हैं अगर यहाँ पर किसी अन्य प्लेनेट जैसे कि Rahu जैसे ग्रह का संबंध है, Ketu जैसे ग्रह का संबंध है, बट मोस्टली ऐसा जो बृहस्पति आपको हाईली स्पिरिचुअल बनाएगा और काफ़ी सारे धर्म ग्रंथों का या अन्य जो भी अकल्ट से रिलेटेड ज्ञान है या जो आध्यात्म से रिलेटेड ज्ञान है वो भी देगा। तो यहाँ मेनली अब आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल ज़्यादा रखना पड़ेगा, अपने खान पान का ख्याल बहुत रखना पड़ेगा और थोड़ा सा कभी-कभी आपका जो वेट बढ़ने का है या आपको डाइजेशन सिस्टम आपका ठीक से काम नहीं कर रहा, ये सारी की सारी दिक्कतें आ सकती हैं।